नमस्कार, आप देख रहे हैं SBT News. पेश है तीस सितंबर, शुक्रवार सुबह सवा आठ बजे राजस्थान की बड़ी खबरें। राजस्थान हाईकोर्ट से एक बार फिर राजस्थान क्रिकेट एसोसिएशन को बड़ा झटका लगा है। हाईकोर्ट ने कल होने वाले आरसीए के चुनावों पर रोक लगा दी है। आपको बता दें कि आरसीए के अध्यक्ष के प्रबल दावेदारों में सीएम अशोक गहलोत के बेटे वैभव गहलोत शामिल हैं। दरअसल राजस्थान हाईकोर्ट में नागौर, श्रीगंगानगर, दौसा और अलवर क्रिकेट जिला संघों ने याचिका दायर की थी। इस याचिका में कहा गया कि पूर्व आईएएस अधिकारी राम लुभाया को राज्य सरकार ने लाभ का पद दिया है। ऐसे में उन्होंने चुनाव अधिकारी की निष्पक्षता पर याचिका में सवाल उठाए। याचिका में कहा गया कि राम लुभाया चुनावों में सीएम गहलोत के बेटे वैभव गहलोत को फायदा पहुंचाएंगे। रीट परीक्षा परिणाम जारी होने के साथ छियालीस हजार पाँच सौ पदों पर होने वाली शिक्षक भर्ती का रास्ता साफ हो गया है। भर्ती परीक्षा जनवरी में होनी है और इसकी विज्ञप्ति जल्द ही जारी की जाएगी। इसमें लेवल वन में पंद्रह हजार और लेवल टू के इकतीस हजार पाँच सौ पदों पर भर्ती की जाएगी। इसमें विषय के आधार पर भर्ती परीक्षा होगी। रीट परीक्षा का परिणाम जारी नहीं होने के कारण अब तक शिक्षक भर्ती की विज्ञप्ति जारी नहीं की जा सकी थी, जिसके चलते लाखों अभ्यर्थियों का इंतजार बढ़ता जा रहा था, जो अब समाप्त हो चुका है। सरकारी मुख्य सचेतक महेश जोशी ने कहा है कि उन्हें अभी तक कोई कारण बताओ नोटिस नहीं मिला है। जोशी ने गुरुवार को मीडिया से बातचीत में ये जानकारी दी। जोशी ने सीएम अशोक गहलोत और कांग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी के बीच मुलाकात को लेकर कहा कि सीएम गहलोत कांग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी से माफी मांगी, उस कार्य के लिए जो उन्होंने किया भी नहीं, ये उनकी शालीनता की मिसाल है। जोशी ने इसके लिए गहलोत को साधुवाद भी दिया है। राजस्थान के नए सीएम को लेकर बड़ी खबर सामने आ रही है। सोनिया गांधी से मुलाकात के बाद संगठन महासचिव के सी वेणुगोपाल ने कहा कि राजस्थान के सीएम को लेकर एक दो दिन में फैसला किया जाएगा। उधर पूर्व उप मुख्यमंत्री सचिन पायलट की भी सोनिया गांधी से मुलाकात बाकी है। ऐसे में राजस्थान की सियासत फिर गर्मा गई है। दरअसल मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने सोनिया गांधी से मुलाकात के बाद साफ कर दिया था कि वे राष्ट्रीय अध्यक्ष का चुनाव नहीं लड़ेंगे। साथ ही जब उनसे ये पूछा गया कि आप मुख्यमंत्री बने रहेंगे तो उन्होंने जवाब दिया था कि इस पर सोनिया गांधी फैसला करेंगी। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल की सात और आठ अक्टूबर की जयपुर में प्रस्तावित यात्रा स्थगित हो गई है। आम आदमी पार्टी के राजस्थान के चुनाव प्रभारी विनय मिश्रा ने बताया कि गुजरात में आम आदमी पार्टी के बढ़ते जनाधार और गुजरात चुनाव के सर्वे में आम आदमी पार्टी की बढ़ती सीटों की संख्या पर पार्टी गुजरात पर पूरा ध्यान दे रही है। देश में 111 लाख मैट्रिक टन सरसों के उत्पादन में करीब 50 फीसदी हिस्सा राजस्थान का रहता है। यदि राजस्थान को सरसों उत्पादक राज्य घोषित कर दिया जाए तो किसानों को खाद, बीज और अन्य आदानों पर अनुदान मिलना प्रारंभ हो जाएगा। Mustard oil producers association of India यानी कि मोपा के संयुक्त सचिव अनिल चतर का कहना है कि देश में इस साल 111 लाख मीट्रिक टन सरसों का उत्पादन आंका गया है। उसमें से अभी तक 75 लाख मीट्रिक टन के करीबन फरवरी माह से अब तक पिलाई हो गई।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी शुक्रवार को राजस्थान के दौरे पर आएँगे। वो विभिन्न विकास कार्यों और प्रोजेक्ट्स का लोकार्पण, भूमि पूजन करेंगे। इसमें अंबाजी से आबू रोड तक स्वीकृत नई रेलवे लाइन भी शामिल है। सिरोही ज़िले के मानपुर में प्रधानमंत्री का स्वागत कार्यक्रम रखा गया है। संभव है कि पीएम मोदी स्वागत कार्यक्रम के दौरान मौजूद लोगों को संबोधित भी करें। ये प्रधानमंत्री और उनके तय शेड्यूल पर निर्भर करेगा। इस लिहाज से पार्टी तैयारियों में जुट गई है। पाली ज़िले के फुलाद के राजकीय उच्च माध्यमिक विद्यालय में कार्यरत अंग्रेज़ी विषय अध्यापिका ममता मीणा ने विद्यालय के मेधावी चार विद्यार्थियों को उत्कृष्ट परीक्षा परिणाम देने के घोषणा के अनुरूप हवाई यात्रा करवाई। छात्रों की रवानगी 25 सितंबर को प्रधानाचार्य मानाराम परिहार की उपस्थिति में विद्यालय परिसर से कुमकुम तिलक लगाकर मंगल यात्रा की कामनाओं के साथ की गई। प्रधानाचार्य मानाराम परिहार ने बताया कि विद्यालय के छात्र जिन्होंने सत्र 2019-20 में अंग्रेज़ी विषय में 90 प्रतिशत से अधिक अंक अर्जित कर विद्यालय और गाँव का नाम रोशन किया था, अंग्रेज़ी विषय में उत्कृष्ट परीक्षा परिणाम देने पर विषय अध्यापिका ममता मीणा ने छात्रों को हवाई यात्रा करवाने की घोषणा की थी। जोधपुर शहर में दो दशक बाद शुक्रवार से एक बार फिर बरकतुल्ला खान स्टेडियम में चौकों छक्कों की बारिश होगी। यहाँ तीन दिन तक लीजेंड्स लीग क्रिकेट के दूसरे संस्करण के मैच होंगे। लीजेंड्स लीग क्रिकेट का ग्यारहवां मुकाबला गुजरात जॉइंट्स और भीलवाड़ा किंग्स के बीच शुक्रवार को बरकतुल्ला खान स्टेडियम में होगा। मैच में Shane Watson, Sreesanth, Bresnan, Leon Plunkett जैसे खिलाड़ी मैदान पर उतरेंगे। स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट में राजस्थान के चार शहर शामिल हैं, लेकिन फंडिंग लेने में जयपुर फिर से सबसे निचले पायदान पर पहुँच गया है। जयपुर शहर में निर्धारित प्रोजेक्ट के लिए फंड के रूप में सात सौ बावन करोड़ रुपए मिले, जबकि उदयपुर काम के साथ साथ फंड लेने में भी अव्वल रहा। उदयपुर को एक हज़ार करोड़ में से 925 करोड़ रुपए मिल चुके हैं। काम की कछुआ चाल के कारण जयपुर, कोटा और उदयपुर पैसे लेने में भी उदयपुर से काफ़ी पीछे है। जयपुर स्मार्ट सिटी में लगातार प्लानिंग डीपीआर में बदलाव के कारण ये हालात बने हैं। खास बात यह है कि यदि अगले वर्ष मार्च तक काम पूरा नहीं हुआ तो बकाया फंडिंग रुक सकती है। देश की सबसे सुरक्षित कही जाने वाली जोधपुर की सेंट्रल जेल में प्रतिबंधित सामग्रियों का मिलना जारी है। यहाँ जेल प्रशासन व पुलिस द्वारा चलाए गए सर्च अभियान में एक चार्जर कोड मिला है। पुलिस और जेल प्रशासन की अचानक से हुई इस कार्यवाही में बंदियों में हड़कंप सा मच गया है। हालाँकि जेल में सर्च अभियान में पुलिस को कोई खास अवांछित वस्तु नहीं मिली, लेकिन एक लावारिस पड़ी चार्जर कोड को बरामद किया गया है। इस पर अज्ञात बंदी के खिलाफ रातानाड़ा थाने में मामला दर्ज हुआ है। युवाओं को शिक्षा के साथ साथ रोज़गार के गुर सिखाने के लिए Delhi skill and entrepreneurship university ने पहल की है। इसके अंतर्गत यूनिवर्सिटी ने गुरुवार को पहले उद्योग दिवस की मेजबानी की। अगस्त 2020 में स्थापित कौशल विश्वविद्यालय ने युवाओं को कौशल प्रदान करने एवं उन्हें उद्योग की जरूरतों के अनुसार नौकरी के लिए तैयार करने के लिए उच्च शिक्षा प्रणाली में उद्योग की जरूरतों को शामिल करने पर अत्यधिक ज़ोर दिया है। इस दिशा में कदम बढ़ाते हुए डीएसईयू ने पिछले दो वर्षों में सत्तर से अधिक कंपनियों के साथ भागीदारी की है एवं ये सुनिश्चित किया है कि विश्वविद्यालय का प्रत्येक कार्यक्रम उद्योग से जुड़ा हुआ हो एवं उद्योग और शिक्षाविदों के विशेषज्ञों के सहयोग से तैयार किया गया हो।
जोधपुर में राजीव गांधी ग्रामीण ओलंपिक 2022 की तीन दिवसीय जिला स्तरीय प्रतिस्पर्धाएँ गुरुवार से आरंभ हुई। प्रतियोगिता के शुभारंभ अवसर पर शारीरिक शिक्षा खेल मैदान में आयोजित समारोह में अतिथियों द्वारा खेल ध्वजारोहण, खिलाड़ियों के मार्च पास्ट आदि से उद्घाटन हुआ। जिला कलेक्टर हिमांशु गुप्ता ने जिला स्तरीय स्पर्धाओं के उद्घाटन की घोषणा की। हापुराम ने खिलाड़ियों को शपथ दिलाई। जोधपुर नगर निगम से जुड़ी विभिन्न सेवाओं को ऑनलाइन करने व आमजन की समस्याओं के संबंध में अपनी शिकायत दर्ज करवाने के लिए नगर निगम दक्षिण ने एचडीएफसी बैंक के साथ जुड़कर एमसीजेएस सेवा ऐप तैयार किया है, जिसका गुरुवार को महापौर दक्षिण वनीता सेठ, आयुक्त दक्षिण अरुण कुमार पुरोहित ने और बैंक अधिकारियों ने इस ऐप को लॉन्च किया। नगर निगम सभागार में आयोजित समारोह में महापौर दक्षिण वनीता सेठ ने बताया कि इस ऐप के माध्यम से आमजन जन्म मृत्यु प्रमाण पत्र, विवाह प्रमाण पत्र, रोड कटिंग अनुमति के लिए ऑनलाइन आवेदन कर सकेंगे। वहीं विभिन्न टैक्स राशि भी ऑनलाइन जमा कराई जा सकेगी। आर्मी वाइव्स वेलफेयर एसोसिएशन की कार रैली का आगाज गुरुवार को वीर मेमोरियल से हुआ। दक्षिणी कमान की अध्यक्ष अनीता नैन ने झंडी दिखाकर रैली को रवाना किया। इसमें पंद्रह वाहनों में 28 महिला प्रतिभागी शामिल हैं, जो 2000 किलोमीटर की दूरी तय करेंगी। जोधपुर से रवाना होकर जैसलमेर, बाड़मेर, उदयपुर, नसीराबाद से होते हुए अलवर में समापन किया जाएगा। रास्ते में रैली के प्रतिभागी वीर नारियों, वीर माता और सशस्त्र बलों के जवानों की विधवाओं तक पहुंचेंगी और उनका अभिनंदन करेंगी। तो फ़िलहाल इस बुलेटिन में इतना है, फिर हाजिर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ।
अगर आप भी अपने आसपास की छोटी बड़ी और महत्वपूर्ण खबरों से अपडेट रहना चाहते हैं तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल SBT News को और प्रेस कीजिए बेल आइकन पर।